विवेक चूड़ामणि के विषय में आत्मचिंतन कैसे करें, इस विषय को हमने लिया है। आत्मचिंतन हम कैसे करें। अब ये बड़ी सी बात है कि चिंतन की बात होती है और आत्मचिंतन करना चाहिए। सिंपल वे में इसका अगर अर्थ समझेंगे कि आत्मचिंतन हम कैसे करें, कई लोगों का ये प्रश्न रहता है कि आत्मचिंतन करना किसको कहते हैं और आत्मचिंतन कैसे करना चाहिए। तो आज हम इसी विषय पर चर्चा करेंगे और इसके सही अर्थ को समझने का प्रयास करेंगे। आदि गुरु शंकराचार्य इस विषय को ले रहे हैं, आत्मचिंतन के विषय को। तो वो किस प्रकार से ले रहे हैं, आत्मचिंतन के विषय को कैसे समझा रहे हैं, उसको भी हम समझने का अच्छे से प्रयास करेंगे कि आत्मचिंतन को आदि गुरु शंकराचार्य ने कैसे समझाया है, कैसे बताया है। ठीक, तो आत्मचिंतन थोड़ा सा हम सोचे कि अब एक जनरल वे में सामान्य स्तर पर लोग आत्मचिंतन को क्या समझते हैं। वो समझते हैं आत्मचिंतन मतलब कि अपने आप में किसी विषय पर चिंतन करना जिसमें कोई दूसरा इन्वॉल्व ना हो। जैसे मान लीजिए कि किसी विषय पर, राजनीति के विषय पर चिंतन चल रहा है, तो चार लोग बैठे हुए हैं, आपस में डिस्कशन कर रहे हैं, तो हम कहेंगे कि भाई वो राजनीतिक चिंतन चल रहा है, सामूहिक चिंतन है। अब आत्मचिंतन क्या है, तो बोलेंगे कि जब कोई ना हो और आप अकेले बैठकर या एकांत में बैठकर या आप अकेले ही आप बैठे बैठे कुछ सोच रहे हैं और चिंतन कर रहे हैं, एनालिसिस कर रहे हैं, तो आप उसे आत्मचिंतन कह सकते हैं। कुछ लोग ऐसा समझते हैं आत्मचिंतन के विषय में, और आत्मचिंतन के विषय में ऐसा ही परिभाषा देते हैं। खुद के बारे में निर्णय करना, अगर हमें कोई निर्णय करना है, कोई डिसीजन लेना है, कोई कर्म करना है, हमारे द्वारा कोई कर्म होना है और हमें कर्म करना है, तो हमें खुद सोचना है कि हमें आत्मचिंतन करना चाहिए, तो हम उसका निर्णय हमें लेना है, वो हमारा काम है, दूसरा कोई नहीं ले सकता। तो आत्मचिंतन करेंगे कि हमें ऐसा करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, हमें वैसा करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। ठीक, तो ये आत्मचिंतन होता है। तो स्वयं में चिंतन करने को लोग आत्मचिंतन भी कह देते हैं। तो आत्मचिंतन, सेल्फ एनालिसिस को भी लोग समझते हैं, आत्म अवलोकन करना, आत्म वैसे आत्मविश्लेषण अर्थात अपना विश्लेषण करना, मन का विश्लेषण करना, अपने विचारों का विश्लेषण करना, अपने कर्मों के, अपने कार्यों की समीक्षा खुद से करना।
स्वयं में ही करना, introspection, self introspection, self analysis, आत्मविश्लेषण, इस तरह की क्रियाओं को कभी को भी लोग आत्मचिंतन कह देते हैं। इस तरह की क्रियाओं को भी जो स, आ, जो आत्मविश्लेषण है या आत्म अवलोकन है, इंट्रोस्पेक्शन है, सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन है, तो इसको भी लोग आत्मचिंतन का, हम अपने कमियों को देखें, बुराइयों को देखें, हम अपनी बुरी आदतों को देखें, उन्हें दूर करने का विषय करें, प्रयास करें, अभ्यास करें, प्रयत्नरत रहें, ठीक है, अच्छे कामों पर, तो हम अपना आत्मचिंतन करें। तो आत्मचिंतन को लोग इस विषय में भी समझते हैं, इस प्रकार से भी समझते हैं। लेकिन यहां पर जब आदि गुरु शंकराचार्य आत्मचिंतन की बात कर रहे हैं, यद्यपि हम जहां पर भी आत्मचिंतन शब्द का प्रयोग करते हैं वह शास्त्रों से ही लिया गया है, लेकिन हम आत्मा पर चिंतन नहीं करते। आप सोचिए, आपको ऐसा कर, आपको खाना खाना चाहिए, आपके सामने अगर बहुत स्वादिष्ट भोजन आ गया, अब जो है बहुत स्वादिष्ट मिठाई आ गई, अब आपको चिंतन करना है मैं खाऊं कि ना खाऊं। अगर आप डायबिटिक पेशेंट हैं तो आप सोचेंगे कि मैं खाऊं कि ना खाऊं, मुझे खाना चाहिए कि नहीं खाना चाहिए। अब कोई दूसरा तो नहीं सोच रहा ना, आप अपने आप में ही सोच रहे हैं। तो इस क्रिया को भी लोग आत्मचिंतन कह देते हैं। लेकिन यहां पर आदि गुरु शंकराचार्य जिस आत्मचिंतन की बात कर रहे हैं वह यह आत्मचिंतन नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि वह तो आत्मा की बातें करते हैं। जब आत्म शब्द जुड़ गया मतलब आत्मा की बातें, और आत्मा तो भावातीत है, आत्मा तो कल्पातीत है, प्रपंच से परे है, मायातीत है, कल्पातीत है, भावातीत है। और जब आत्मा भावातीत है तो उसका इस प्रकार से चिंतन, विचारों में उसका चिंतन कैसे होगा? विचारों में उसका चिंतन कैसे होगा? तो एक तो आत्मचिंतन का यह भाव बनता है कि आप अपने आप में ही कुछ सोच रहे हैं, कोई आपको काम करना है, कोई डिसीजन मेकिंग वर्क है आपका, तो उसमें डिसीजन लेना है, आपको ही लेना है, कोई दूसरा नहीं लेगा। भाई मिठाई सामने आ गई, गुलाब जामुन आ गए गरम गरम सर्दियों के मौसम में, आपको है डायबिटीज, सर्दियों के मौसम में गरम गरम गुलाब जामुन आपके सामने परोस दिए गए और आपको मधुमेह है, शुगर है, आपको डायबिटिक है आप, अब आप वह गुलाब जामुन खाएंगे कि नहीं खाएंगे ये आपका निर्णय होना चाहिए ना। आप निर्णय लेंगे कि खाएंगे कि नहीं खाएंगे।
क्या निर्णय होगा आपका, ये आपका विषय। आप चिंतन करेंगे कि भाई खा लूंगा तो फिर कैसे मैं मैनेज करूंगा, शुगर अगर बढ़ता है फिर प्रॉब्लम बढ़ेगा, बहुत तरह की समस्याएं बढ़ेंगी फिर में, तो उन सब चीज़ों को मैं कैसे मैनेज करूंगा, कैसे संभालूंगा, ये सारा विषय आपका अपना विषय है। तो आप इन सभी विषयों पर जब चिंतन करेंगे तो कुछ लोग इसको आत्मचिंतन कहते हैं। दूसरी बात, कुछ लोग कहते हैं कि नहीं, आत्मा के बारे में चिंतन करना, आत्मा ही ब्रह्म है, अयम आत्मा ब्रह्म, अयम आत्मा ब्रह्म, ब्रह्म जीवो ब्रह्मैव नापर, जीव ब्रह्म में भी भेद नहीं है, अंतर नहीं समझना चाहिए। कुछ लोग आत्मा के विषयों का चिंतन करना, आत्मा के विषयों पर चर्चा करना, मैं ही ब्रह्म हूं, जैसे कि हम यहां पर अभी कर रहे हैं, हम अभी यहां पर बैठ के बातचीत कर रहे हैं, आत्मा विषय पर चर्चा करते हैं, विवेक चूड़ामणि पर चर्चा करते हैं, तत्व चर्चा करते हैं। यहां पर जब ब्रह्म की चर्चा हो तो तत्व की चर्चा है, तो फिर तत्व चर्चा हम यहां पर करते हैं तो उस समय कुछ लोग इसको भी आत्मचिंतन कहते हैं, स्वाध्याय कहते हैं, शास्त्र अध्ययन भी, इसको भी आत्मचिंतन लोग कह देते हैं कि हम अहम ब्रह्मास्मि पे चिंतन कर रहे हैं, शास्त्र वाक्यों पर चिंतन कर रहे हैं, तो इसको भी आत्मचिंतन कुछ लोग मानते हैं। परंतु प्रश्न यही उठता है कि जो आत्मा भावातीत है उसका भला चिंतन कैसे होगा? जो भावातीत है, जो कल्पातीत है, क्योंकि जब भी आप चिंतन करते हो तो उसमें आप भावनाओं को ले आते हो, कल्पनाओं को ले आते हो, विचारों को ले आते हो, और आत्मा तो विचारातीत है, आत्मा तो कल्पातीत है, आत्मा तो भावातीत है। और जब वो कल्पातीत, भावातीत, विचारातीत है तो भला वो चिंतन में कैसे आएगा? भला वो चिंतन में कैसे आएगा फिर? ठीक, वो तो भावातीत है, वो भावनाओं में कैसे आएगा? वो तो कल्पातीत है, कल्पनाओं में कैसे आएगा? तो आपके चिंतन में कैसे आएगा? यह प्रश्न बन जाता है फिर। तो आत्मचिंतन होगा कैसे फिर? आत्मचिंतन तो संभव ही नहीं है, क्योंकि आत्मा तो विचारों में आ ही नहीं सकता। आत्मा के ऊपर विचार करना किया जा सकता है, लेकिन वो विचार तो आत्मा नहीं है। या आत्मा का साक्षात्कार कोई आत्मा पर विचार करने से तो नहीं हो जाएगा। इसीलिए तो आदि गुरु शंकराचार्य ने पीछे अभी कहा ना, निधिध्यासन की चर्चा करते हुए, वारे आत्मा श्रोतव्यो मंतव्यो द्रष्टव्यो निधिध्यास्तव्यो, कि श्रवण करने से बेहतर है मनन करो, मनन करने से बेहतर है दर्शन करो, और दर्शन से बेहतर है ध्यान करो। ध्यान करो।
ठीक है, तो श्रवण करना या मनन करना कोई आत्मचिंतन नहीं है। हाँ, आत्मा पर आप विचार कर रहे हैं, वैचारिक अवस्था में हैं आप, आप आत्मस्थिति में नहीं बने हुए, बिना बने हुए ही आप विचार कर रहे हैं, तो चिंतन चल रहा है, विचार चल रहा है। लेकिन यहां पर आत्मचिंतन शब्द को जो आदि गुरु शंकराचार्य समझा रहे हैं, वो यह कह रहे हैं कि चित्त का आत्मा में स्थित होना ही आत्मचिंतन है। चित्त का आत्मा में स्थित होना ही आत्मचिंतन है। अगर आप आत्मचिंतन करना चाहते हैं तो यहां आदि गुरु शंकराचार्य के अनुसार चित्त वृत्तियों का निरोध कर देने से जो अवस्था प्राप्त होती है, स्वरूप की उपलब्धि होती है। चित्त वृत्तियों का निरोध कर देने से, प्रपंच का बाध कर देने से, इंद्रिय अनुभूतियों का निरोध कर देने से जो अवस्था प्राप्त होती है वह स्वरूप की अवस्था है, वह आत्म स्थिति है। उसमें चित्त को बनाए रखना, उसमें चित्त को बनाए रखना ही आत्मचिंतन है। उसमें चित्त की अवस्था को बनाए रखना ही आत्मचिंतन है, ऐसा आदि गुरु शंकराचार्य यहां पे कह रहे हैं। इसलिए आत्मचिंतन कैसे करें, तो आत्मचिंतन वैसे तो कई प्रकार से आत्मचिंतन हो जाता है। हम अपने आप में कुछ विचार कर रहे होते तो उसको भी आत्मचिंतन कहते हैं। कोई डिसीजन लेना है उसके लिए हम सोच रहे हैं तो वो भी आत्मचिंतन कहलाता है। या फिर आत्मा या शास्त्र वाक्यों पर विचार कर रहे हैं, वेदांत वाक्यों पे हम विचार कर रहे हैं, हम्म, वेदांत वाक्यों पर, तत्वमसि पर विचार कर रहे हैं, अयमात्मा ब्रह्म पे विचार कर रहे हैं, अहम ब्रह्मास्मि पे विचार कर रहे हैं, तो कुछ लोग इसको भी आत्मचिंतन कहते हैं। लेकिन इन सबसे हटकर, इन सबसे अलग, इन सबसे परे आदि गुरु शंकराचार्य कहते हैं कि चित्त वृत्ति निरोध से जो अवस्था बनती है, चित्त वृत्ति निरोध से जो अवस्था बनती है, उसमें जो स्वरूप की उपलब्धि होती है, उसमें जो आत्मा की स्थिति बनती है, उसमें अपने चित्त को हमेशा बनाए रखना आत्मचिंतन है। इसको उन्होंने आत्मचिंतन कहा है, इसको उन्होंने आत्मचिंतन कहा है। ये हमें समझना। आइए चलिए श्लोक देखते हैं कि श्लोक क्या कहते हैं विवेक चूड़ामणि के। चित्त मूलो विकल्पो अयम चित्ताभावेन कश्चन अतश्चित्तम समादेहि प्रत्यग्रूपे परमात्मनि परात्मनि।
यह विकल्प चित्त मूलक है, यह विकल्प चित्त मूलक है। चित्त का अभाव होने पर इसका कहीं नाम निशान भी नहीं रहता, इसलिए चित्त को अब जो किसका कौन सा विकल्प चित्त मूलक है भाई? पीछे के चर्चा में जो हमने सुना था, रज्जु में सर्प का दिखाई देना, रज्जु में सर्प का भास होना, यह चित्त मूलक है। विकल्प दिखाई दे रहा है ना, वैकल्पिक वस्तु दिखाई दे रही है ना, सत्य तो दिखाई नहीं दे रहा है। सत्य तो रस्सी है, रस्सी में सांप दिखाई दे रहा है, तो चित्त मूलक है। तो चित्त का निरोध हो जाने से कुछ भी नहीं होगा फिर, यही यहां पर समझाया जा रहा है। तो आत्मचिंतन का विधान यही है कि विकल्प जो है वो चित्त मूलक है, चित्त का अभाव होने पर। वास्तव में चित्त का अभाव होने का मतलब है चित्त वृत्ति का अभाव होना, चित्त वृत्ति का अभाव होना। जब चित्त वृत्ति का अभाव हो जाएगा, जब चित्त वृत्ति का अभाव हो जाएगा तो फिर क्या होगा? स्वरूप की स्थिति बन जाएगी। तो चित्त का अभाव होने पर इसका कहीं नाम निशान नहीं रहेगा, इसलिए चित्त का प्रत्यक्ष चैतन्य स्वरूप आत्मा में स्थित हो जाएगा। स्थित करो। किमपि सतत बोधम केवलानंद रूपम निरूपममतिवेलम नित्यमुक्तम निरीहम निर्वधि गगनाभम श्री निष्कलम निर्विकल्पम हृदय कलयति विद्वान ब्रह्म पूर्णम समाधौ। किसी नित्य बोध स्वरूप केवलानंद रूप उपमा रहित कालातीत नित्य मुक्तम निश्चेष्टम, निश्चेष्ट और नित्य मुक्त आकाश के समान असीम कला रहित निर्विकल्प पूर्ण ब्रह्म का विद्वान समाधि अवस्था में अपने अंतःकरण में साक्षात अनुभव करते हैं। ये चित्त की शांति, चित्तवृत्ति का निरोध समाधि अवस्था में ही संभव हो पाती है। प्रकृति विकृत शून्य भावाना भावनातीत भावम समरसम समानम मान संबंध दूरम निगम वचन सिद्धम नित्यमस्य मत प्रसिद्धम हृदय कलयति विद्वान ब्रह्म पूर्णम समाधौ। कारण और कार्य से रहित मानवी भावना से अतीत समरस उपमा रहित प्रमाणों की पहुंच से परे वेद वाक्यों से सिद्ध नित्य अस्मत रूप से स्थित पूर्ण ब्रह्म का विद्वान समाधि अवस्था में अपनी अंतःकरण में अनुभव करते हैं। ठीक, अंतःकरण के अंतर्गत ही प्रतिबिंबित हो जाता है सब कुछ।
ठीक, अजर अमर आभास शून्य, अजर अमर आभास शून्य वस्तु स्वरूप निश्चल जल राशि के समान नाम रूप से रहित गुणों के विकार से शून्य नित्य शांत स्वरूप और अद्वितीय पूर्ण ब्रह्म का सभी ज्ञानी समाधि अवस्था में अनुभव करते हैं। अपने स्वरूप में चित्त को स्थिर करना चाहिए। आदि गुरु शंकराचार्य कहते हैं, अगले श्लोक में कहते हैं, बहुत सुंदर बात यहां लिखी गई है। समाहितांतकरणम स्वरूपे विलोकिया विलोकय आत्मन खंड वैभवम, आत्मनम खंड वैभवम विछंदी बंधम भवगंध गंधितम यत्नेन पुंस्तव सफली कुरुष्व। अपने स्वरूप में चित्त को स्थिर करके, अपने स्वरूप में चित्त को स्थिर करो, अर्थात जब तुम चित्त वृत्ति का निरोध कर दोगे स्वरूप की उपलब्धि हो जाएगी, उसमें स्थिर करो, उस अवस्था को बनाए रखो। अपने स्वरूप में चित्त को स्थिर करके अखंड ऐश्वर्य संपन्न आत्मा का साक्षात्कार कर लो। जब चित्त शांत होगा, जब चित्त वृत्तियां शांत होंगी, तभी तो आत्मा का साक्षात्कार संभव है। उसके पहले कदापि आत्मा का साक्षात्कार संभव नहीं, जब तक चित्त की वृत्तियां शांत ना हो जाएं। तो जब चित्त शांत होगा तो स्वरूप की उपलब्धि होगी। अब अपने चित्त की उसी अवस्था को बनाए रखो, यही आत्मचिंतन है, यही आत्मचिंतन है। वास्तव में अपने स्वरूप में चित्त की स्थिति को अखंड ऐश्वर्य संपन्न आत्मा का साक्षात्कार करो। संसार गंध से युक्त बंधन को काट डालो और यत्नपूर्वक अपने मनुष्य जन्म को सफल कर लो। इस अवस्था में पहुंच जाओ। सर्वोपाधि विनिर्मुक्तम सचिदानंदम द्वयम भाव्य आत्मन आत्मानम आत्मस्थम न भूयः कल्प से अधवने। समस्त उपाधियों से रहित अद्वितीय सचिदानंद स्वरूप अपने अंतःकरण में स्थित आत्मा का चिंतन करते रहो। इससे तुम फिर संसार चक्र में नहीं पड़ोगे। अगर तुम अपने आप में आत्मा का चिंतन बनाए रखते हो तो तुम संसार के चक्र में, बंधन में नहीं बंधोगे। ये दुखदाई बंधन या माया का दुखदाई बंधन तुम्हें परेशान नहीं करेंगे। कुछ ऐसा उपदेश यहां देने का प्रयास किया जा रहा है, ठीक है। तो ये आत्मचिंतन का विधान है। आत्मा में स्थित होकर ही आत्मचिंतन संभव है और कदापि कैसे भी संभव नहीं है। हाँ, बाकी सब आत्मविचार और आत्मा के विषयों पर चर्चा करना, विचार करना, चिंतन करना, विषयों पर चिंतन करना, आत्मा के विषयों पर वो एक अलग विषय है, लेकिन आत्मचिंतन एक अलग विषय है। आत्मचिंतन मतलब चित्त को शांत कर कर आत्मा के में लगाना, स्वरूप में लगाकर रखना, यह आत्मचिंतन। इस प्रकार से आत्मचिंतन की महिमा यहाँ पर लिखी जा रही है। चलिए ठीक है, आपके कमेंट देख लें कौन क्या कहता है।
नेहा गुप्ता जी, मनुष्य योनि के अलावा और कौन योनि में कर्म फल मिलता है? हर योनि में कर्म फल मिलता है, हर योनि में कर्म फल मिलता ही मिलता है। मनुष्य योनि से योग होता है, मोक्ष होता है, ये मनुष्य योनि की महिमा है। ठीक है, कर्म फल तो हर योनि में मिलता है। बलवंत सिंह गोहिल, नेहा गुप्ता, गुरुदेव प्रणाम। जीव कर्म के अनुसार स्वर्ग नरक भोगता है, इसके बाद मनुष्य जन्म मिलता है या उसका भाग कैसे? स्वर्ग नरक में भी कर्म फल भोगता है और दूसरे योनियों में जाकर भी कर्म फल भोगता है। कर्म फल तो उसे हमेशा भोगने। कुछ बहुत ज्यादा अच्छे कर्म हो गए, पुण्य कर्म हो गए, तो उसके कारण स्वर्ग जैसी अवस्था में वो जाता है, स्वर्ग में तब जाता है। लेकिन स्वर्ग नरक भोगने के बाद फिर मनुष्य जीवन मिलता है, ऐसी कोई बात नहीं। वो तो मान लीजिए कि कोई व्यक्ति, अब स्वर्ग नरक क्या है? पीड़ादायी योनियां जिसमें पीड़ा अधिक है, कष्ट अधिक है, अगर ऐसी योनियों में जाता है तो नरक में गया। अगर प्रेत योनि में चला गया तो समझो नरक में चला गया। अगर देव योनि में चला गया तो समझो स्वर्ग में चला गया। ठीक है, पीड़ा देने वाले ऐसे कई योनियां, उनके ऐसे कई शरीर जीवों के, पशुओं के, जो बंधन में रहते हैं, वाणी नहीं है उनके पास, चलने फिरने की वैसी स्वतंत्रता नहीं जैसे मनुष्य के पास है। तो ऐसे जो फिर जीव हैं वह भी नरक योनि का ही भोग कराते हैं, ऐसी जो योनियां हैं। ठीक, तो कर्म के अनुसार स्वर्ग नरक भोगता है, इसके बाद मनुष्य जन्म मिलता है। जी नहीं, मनुष्य जन्म में भी अपने कर्मों का फल भोगता है। स्वर्ग नरक में तो भोगेगा, उसके बाद भी भोगेगा। ठीक, बलदाऊ नाथ योगी जी, नेहा गुप्ता जी, क्या देवी देवता की साधना करने से प्रकट होते हैं? कृपया बताएं। अब देवी देवता को अगर आप सही से समझते हैं कि देवी देवता कौन है, कैसी शक्तियां हैं, प्राकृतिक शक्तियां, कितनी बार इस देवी देवता, इस चैनल पर देवी देवता के ऊपर अनेकों वीडियोस हैं और कई बार चर्चा हो चुकी है। अगर वो बात अच्छे से समझ में आ जाती है, नहीं तो अगर लगता है कि देवी देवता कोई आसमानी ताकत है जो प्रकट हो जाएंगे और चमत्कारी की तरह कुछ कर देंगे, तो फिर बात गलत हो जाएगी फिर। इसलिए देवी देवता पर हमने कई वीडियोस बनाए हैं, उनको सुनिए। अगर वो बात समझ में आती है तो फिर देवी देवताओं के दर्शन होते हैं, ठीक। नहीं तो अगर कुछ अलग अप्राकृतिक सी बात अगर समझ में आ गई है देवताओं के विषय में, तो फिर वो देवी देवता प्रकट नहीं हो पाते फिर, ठीक है।
वो है प्राकृतिक रूप से देवी देवताएं, इंद्रियों को भी देवता कहा है। उपनिषदों में तो आखिर में बृहदारण्यक उपनिषद में तैंतीस देवी देवताओं की चर्चा भी है और अंत में आत्मा को ही एक देव बताया गया है, आत्मा ही परम देव है, ऐसे भी बताया गया है। ठीक है, तो ये इसमें कई बातें आ जाएंगी, उन सारी सारी बातों को समझना पड़ेगा, तब क्लियर होगा। ठीक, मीमांसा के अनुसार नित्य प्रलय और नित्य सृष्टि हो रही है। आगे से भविष्य में देखिए, एक बात मैं आपको बता रहा हूं, आने वाले समय में भविष्य में ऐसा होगा कि जो लोग प्रश्न करेंगे और जो विषय पे चर्चा चल रही है उस विषय से हटके अगर प्रश्न करेंगे तो हो सकता है कि उनके प्रश्नों को डिलीट भी किया जाए। ठीक है, अभी वो व्यवस्था हम नहीं लाए हैं तो अभी तो चल रहा है, लेकिन भविष्य में निश्चय ही वो व्यवस्था आएगी। ठीक। <coughs> ए के भट्ट जी, मीमांसा के अनुसार नित्य प्रलय और नित्य सृष्टि हो रही है। कैसे हो रही है, इसमें कोई समझने वाली बात नहीं है। आपके बॉडी के अंदर नित्य नए से, सेल बन रहे हैं और डेड सेल निकल रहे हैं, बालों के रूप में, नाखून के रूप में, मल के द्वारा कई आपके डेड सेल जो है शरीर से निकल रहे हैं और नए नए सेल सेल बन रहे हैं। आप खुद देख लीजिए, कई पुरानी चीजें आप आसपास देखिए, जिस शहर में रहते हैं, जिस गांव में रहते हैं, कई पुरानी चीजें खत्म हो गई, नई चीजें बन गई। कई पुराने पेड़ कट गए, नए पेड़ पैदा हो गए। ठीक है, तो सृष्टि और प्रलय ये तो एक छोटा छोटा यूनिट लेवल पे बात हो रही है, लेकिन बड़े लेवल पर भी बड़े बड़े परिवर्तन आ रहे हैं। ठीक है, आज जो समय है शायद वो नहीं रहेगा, कोई दूसरा समय आ जाएगा, शायद दूसरी चीजें विकसित हो जाएंगी, कोई नई चीजें डेवलप कर जाएंगी। ठीक है, ये चीज है। तो ये तो निरंतर दिखाई दे रहा है और हम अपने आसपास को ही देखते रहे तो समझ में आ रहा है कि हाँ भाई, सृष्टि भी चल रही है, प्रलय भी साथ में काम कर रहा है। जलाराम रायका, विक्रम सिंह जी, राजू पाल, सविता नायक, शर्मानंद पंडित, उषा श्रीवास्तवा, नवज्योतिनाथ, शर्मानंद पंडित या विज्ञान भैरव तंत्र के, ठीक है, कृपया सात चक्रा के बारे में बताएं। बता चुके हैं, कई बार चर्चा हुई है सात चक्रों के बारे में। शिवम भट्ट जी, अवनी प्रधान जी, शंकर प्रसाद, टी आर राठिया, शर्मानंद पंडित, क्या सात चक्रा को सात शरीर कहा जाता है? जी नहीं। माधुरी कोले जी, गंभीर शाह, विंदेश्वरी मिश्रा, आप सब कुछ जानते हैं, जैसा उचित समझें। ठीक है। रमेश पेशवानी जी, बहुत अभिनंदन। पिंटू वासवा जी, इस ब्राह्मण का नियंत्रण आत्मा करती है? जी। ब्राह्मण कौन सा ब्राह्मण का नियंत्रण आत्मा करती है? ब्रह्म, आत्मा ही ब्रह्म है। अजीत अपराजित तो नियंत्रण क्यों करेगी? अनिल कुमार, रूपलाल विश्वकर्मा, कैलाश बड़े, योगेंद्र पंडित, आदित्य अवधि निवाड़ी, ठीक है, कल्पना बाड़गे जी, ठीक। खड़क सिंह जी, गणेश पवार जी, अभिनंदन है बहुत। ज्योति दत्ता जी, रचना जी, गोविंद प्रसाद नेमा जी, ड्रीम वर्ल्ड, बीकू कुचाड़िया जी, राकेश चंद्र शर्मा, आपको सुनना बहुत अच्छा लगता है, जिज्ञासा शांत होती है जी, अवश्य शांत होनी चाहिए, बहुत बहुत बधाई। गौरव जी बहुत अभिनंदन, गौरव जी, विक्रम सिंह जी बहुत अभिनंदन। आकाश वदर जी, आप कहते हैं ईश्वर भावातीत है तो हमारी इच्छा कौन पूरी करता है, ईश्वर या प्रकृति? कर्म, कर्म पूरी करता है, कर्म ही इच्छा पूरी करता है। ठीक, संयुक्ता पटेल बहुत अभिनंदन है आपका। खड़क सिंह जी, कृपया पंचाटन मंत्र के भी, पंचाटन मंत्र के बारे में भी बताएं तथा भाव अतीत कैसे रहें। भावातीत आपको रहने की जरूरत नहीं है, आपको तो साधना करने की जरूरत है, DHYAN YOG करने की जरूरत है, आप स्वयं ही भावातीत अवस्था में पहुंच जाएंगे। ठीक, आप स्वयं ही भावातीत अवस्था में पहुंच जाएंगे। DHYAN YOG करने की आवश्यकता है। प्रभात सोनी जी, सतयुग, द्वापर युग, त्रेता युग में राम के अवतार होता है, तो क्या हर युग में भगवान अवतार लेते हैं? वैसे तो नित्य अवतारी हमेशा ही रहते हैं, कई बार इस पर पीछे भी चर्चा किया गया है। नित्य अवतारी तो हमेशा ही रहते हैं, किसी युग से कोई मतलब नहीं। तीन प्रकार के अवतार हैं, आवेश अवतार, निमित्त अवतार, नित्य अवतार। नित्य अवतार धरती पे हमेशा ही रहते हैं, सर्वदा रहते हैं। संदीप अरोड़ा जी, रजनेश बर्फानी जी, बहुत बहुत अभिनंदन आप सभी का। तो जिज्ञासु इसी के साथ।
जो है अब हम इस विचार को विराम देंगे, इस चर्चा को यहाँ पर विराम देंगे और चर्चा को विराम देकर कल फिर मिलते हैं नौ बजे लाइव चर्चा में। किसी और महत्वपूर्ण विषय पे हम लाइव चर्चा करेंगे और पूरा पूरा इसका लाभ उठाएंगे। ठीक, ओम तत्सत। आप सभी से इसी के साथ विदा लेते हैं। नेचुरोपैथी का course शुरू हो चुका है, आप ज्वाइन करना चाहते हैं ज्वाइन कर सकते हैं। अभी एक भी लाइव क्लास उसकी नहीं हुई है। DHYAN YOG का भी course शुरू हो चुका है। अब ये सारी कोर्सेज एक महीने बाद ही आपको जो ज्वाइन करेंगे वो एक महीने बाद के ही उनको होगा, अगर लेट करते हैं तो। अभी करना है तो एक दिन का समय, मात्र एक दिन का समय, इससे ज़्यादा नहीं, मात्र एक दिन का समय। कई लोगों ने फ़ोन कर कर मैसेज करके पूछा है मुझे, इसलिए बोल रहा हूँ। <coughs> Whatsapp किया है कि मुझे ज्वाइन करना है, देर मत कीजिए, ठीक है, ज्वाइन कर लीजिए। अगर नहीं करते हैं तो अब फरवरी में ग्यारह या चौदह तारीख से ही ये course शुरू होगा, उसकी अलग से अनाउंसमेंट होगी, एक महीने बाद ही होगा। मैंने पहले कल भी कह दिया था कि दो बार कोर्सेज चलती हैं DHYAN YOG की, अब एक ही बार चलेगी। भविष्य में दोबारा दो बार चलाएं वो एक अलग बात है, अभी लेकिन अभी के अनुसार एक ही बार महीने में चलेगी। DHYAN YOG का course भी एक बार और प्राकृतिक चिकित्सा का course भी एक ही बार चलेगा। तो अगर ज्वाइन नहीं किए हैं प्राकृतिक चिकित्सा और चाहते हैं कि एक महीना मेरा बच जाए, इसी महीना में course पूरा कर लूं, तो ज्वाइन कर लीजिए, नहीं तो ठीक है, फिर नेक्स्ट मंथ आप करिएगा, बहुत अच्छी बात है, कोई उसमें नुकसान नहीं होने वाला, ठीक है। तो चलिए इसी के साथ विराम लेते हैं। बहुत बहुत आभार आप सभी का।